नमस्कार मैं हूँ पासना आप देख रहे हैं दिललन टॉप बॉलीवुड के किस्सेओं में आज अजे देवगन की बारी है उनकी लाइफ के फड़ा फट से आपको कुछ दस किस्से बताते हैं जिनने जांकर आप हैरान हो जाएंगे क्योंकि जब मुझे भी पता चला था तो मुझे लगा ज़रूर आपसे ये शेर करना चाहिए तो फड़ा फट से जालू करते हैं बॉलीवुड में 1991 से अजे अक्शन फिल्मों में एक नया चहरा बन कर आए टफ हीरो की छवी है उनकी हमेशा से रही है लेकिन असल जिन्दगी में उनकी हाथ जो है वह बहुत सौट कॉलिश टाइम में अजे गुंडा अगर्दी भी करते थे इसकी वज़ा से वो दो बार जेल वें भी बन रहे है एक बार तो वो अपने पापा की गन भी बिना पूछे लेकर चले गए थे ऐसा कहा जाता है कि अजे ने अपनी पत्नी काजोल की अतिहासिक ब्लॉकबस्चर दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे कभी नहीं देखी गोविंदा के साथ 1997 में अजे दिल दिवाना ना माने नाम की फिल्म कर रहे थे जो आखिर बन नहीं पाई थे वो मनोज वाजपाई और सुश्मिता सेन को लेकर बर्फ नाम की फिल्म प्रोड्यूस करने वाले थे लेकिन बाद में वो फिल्म भी बंद करनी पड़ी अजे पताते हैं कि उनके घर का महौल बहुत ही मिडल क्लास है और माही उनकी घर चलाती है बागी उनकी दो बहने हैं नीलम और कविता जिनकी शादियां हो चुकी है और उनकी शादी में पूरा बॉलिवोड इंवाइटेड था अगर आप देखना चाते हैं तो यूट्यूब पर एक वीडियो है जाकर देख लिजेगा अजे ने अब तक दो फिल्म में डिरेक्ट की हैं यू मी और हम और शिवाए कोई भी हिट नहीं हुई इनमें अजे का काफी पैसा लगाया अब एक मज़ेदार बात बताते हैं जब अभिशेग बच्चन को एश्वेरा राय से प्यार हुआ था ना उनका रिलेशन्शेप हुआ था तो सबसे पहले अभिशेग ने अजे देवगन को बताया था उसके बाद सबको लास्ट बर नॉट दे लीस्ट बॉबी दियोल और ट्विंकल खन्ना की डेब्यू फिल्म बरसात 1995 में रिलीज हुई थी लेकिन ये फिल्म बनना 1991 में शुरू हो गई और ये बात आप जानकर हैरान होंगे कि बरसात फिल्म के लिए जो लुक टेस था वो अजे देवगन न जानना चाहते हैं तो ललन टॉफ देखते रहिए थैंक यू